Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY ASSOCIATION YouTube channel. Myself Randeep Singh and हम डिस्कस कर रहे हैं class 12th applied mathematics chapter 3 matrices. Last हमने चैप्टर 2 एंड किया है और नेक्स्ट हमारा जो चैप्टर है MATRICES बहुत ही ज्यादा इजी चैप्टर है, सच बता रहा हूँ। चैप्टर नंबर 3, चैप्टर नंबर 4 सबसे ज्यादा इजी लगेंगे आपको पूरा आपके बुक के सेशन में, पूरे सेशन में क्लास 12th में सबसे इजी चैप्टर और सबसे मतलब मार्क्स जो है मतलब, अ, 7 से 8 मार्क्स का क्वेश्चन है इन दो चैप्टर से आएगा आपके पास, चैप्टर 3 और चैप्टर 4 डिटर्मिनेंट से। हम बुक कौन सी फॉलो कर रहे हैं तो उसको लेके आपको डाउट नहीं रहना चाहिए। M L Aggarwal book follow कर रहे हैं अपन, M L Aggarwal Neeraj Jain करके बुक आ रही है। तो अप्लाइड मैथमेटिक्स जिनके पास है, जो कॉमर्स मैथ्स वाले स्ट्रीम स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए काफी अच्छा बुक है। आप लोगों को इसके अलावा फिर और कोई, अ, रेफरेंस बुक पर जाने की जरूरत नहीं है, ये कर लो। एंड लास्ट 10 ईयर के, 5 ईयर के जो भी सैंपल पेपर्स हैं या बोर्ड के पेपर्स हैं वो सब आप सॉल्व कर लो, सफिशियंट, मोर देन सफिशियंट है मान के चलो। जो भी आप मार्क्स अप्रोच करना चाहते हो इजीली पहुँच जाओगे, कोई दिक्कत वाली चीज नहीं है, ठीक है। अब अपन एक इंट्रोडक्शन पार्ट लेना है किसके लिए, जो आपका एक्सरसाइज 3.1 होगा। हर एक्सरसाइज से पहले एक इंट्रोडक्शन पार्ट कराएँगे ताकि उस एक्सरसाइज में रिलेटेड जो भी टर्म्स या जो भी चीजें होने वाली वो सब यूज हो जाएँगी। ये इंट्रोडक्शन पार्ट फोकस रहेगा आपके लिए पूरा MATRICES के ऊपर कि एक्चुअल MATRICES है क्या, और एक्सरसाइज 3.1 से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो सब यहाँ आपको उसका एक तरीके से समराइज हो जाएगा। क्लियर है? तो स्किप नहीं करना है, पहले पूरा लेक्चर देखना, आफ्टर it आप एग्जाम्पल और एक्सरसाइज पर चलना। तो देखो मैट्रिक्स है क्या। मैट्रिक्स एक्चुअल के अंदर एक एलिमेंट्स का ग्रुप है जिनको मैं किसी एक ऑर्डर के अंदर जमा सकता हूँ। एक ऑर्डर का मतलब क्या हो सकता है, एक ऐसा ऑर्डर जिसको मैं रिप्रेजेंट करूँगा इस तरीके से ब्लॉक से पैक करके, और वहाँ पर इस तरीके से एक लाइन में एक एलिमेंट होंगे, फिर सेकंड लाइन में कुछ एलिमेंट होंगे, थर्ड लाइन में एलिमेंट्स होंगे, इसी तरीके से इस तरीके से एलिमेंट्स होंगे, इस तरीके से एलिमेंट्स होंगे, इस तरीके से एलिमेंट्स, ये दिख रहे हैं आपको यहाँ। ये जो लाइंस होती है मेरे पास, देखो ये तो थ्योरी लिखी हुई है, मैं आपको ऊपर समझा रहा हूँ एक्चुअल में है क्या ना, आप उसको समझो, थ्योरी को रीड मत करना। थ्योरी तो आपके नोट्स के लिए एक तरीके से है कि आप इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज पकड़ लो, बाकी आपको थ्योरी से ज्यादा मैं जो बोल रहा हूँ वो समझना है। ये जो लाइन के अंदर एलिमेंट्स लगे हुए हैं इनको हम क्या कहते हैं, रोज कहते हैं। क्या कहते हैं, रोज कहते हैं। और ये जो वर्टिकली खड़े हुए हैं, ये तो हॉरिजॉन्टल हो गए रोज तो, और ये जो वर्टिकल है उसे हम क्या कहेंगे, कॉलम्स कहेंगे। क्या कहेंगे, कॉलम्स कहेंगे। एग्जाम्पल देता हूं मैं, जैसे मैंने 2 3 4 5 1 2 लिखा और ऐसे ब्रैकेट क्लोज कर दिए। अब इस ब्रैकेट के अंदर जो भी आपको वर्ड दिख रहे हैं उन सबको सबसे पहले तो क्या कहते हैं, एलिमेंट्स कहते हैं। जैसे ये 2 3 4 5 1 2, these are called elements. क्या है ये, एलिमेंट्स है। मैट्रिक्स इज कॉल्ड एलिमेंट्स और एंट्री ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है। सेकंड थिंग, अब आते हैं रोज के ऊपर। यहाँ पर देखो काउंट करो 1 2 3, कितनी रो है, रोज कितनी हो गई, 3। और अब आ जाओ कॉलम पर, 1 2, कितने कॉलम हो गए, 2। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, उसका ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं उसको, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं उसको, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। और मैट्रिक्स के यहाँ नीचे लिख देते हैं उसको, यहाँ नीचे लिख देते हैं 3 मल्टीप्लाई 2, यानी कि 3 इंटू 2 की मैट्रिक्स है। क्लियर हुआ? सेकंड थिंग और सुनो, ये जो एलिमेंट्स है उनकी जो नंबरिंग होती है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे ये फर्स्ट एलिमेंट है तो उसको मैं कहूंगा ए वन वन, फिर सेकंड एलिमेंट होगा उसे कहूंगा ए वन टू, फिर थर्ड होगा उसे कहेंगे ए वन थ्री, ऐसे करके चलता जाएगा। फिर नेक्स्ट वाली लाइन टू शुरू हो जाएगी सेकंड रो, तो उसको टू वन, फिर टू टू, फिर टू थ्री, समझ रहे हो? टू तो रिप्रेजेंट कर रहा है सेकंड रो को और वन टू थ्री रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ एलिमेंट्स को। फिर कहूंगा A three one, A three two, A three three, और ये जो नीचे एलिमेंट है उन्हें हम कहते हैं आई और जे। जैसे ए आई जे लिख दिया, इसका मतलब आई की जगह तो थ्री आ गया यहाँ पे, जे की जगह क्या आ गया, वन आ गया। बताओ समझ में आया क्या? अगर मैंने आपसे कहा ए ए टू टू, इसका मतलब आई की वैल्यू भी टू है और जे की वैल्यू भी टू है। कहां पर आएगा ये? इस जगह पर लाई करेगा। ऐसे आपसे क्वेश्चंस पुटअप होंगे। मैट्रिक्स एम इंटू एन का मैट्रिक्स है, मुझे पता नहीं अभी कितने एलिमेंट है इसके अंदर। तो ये जो लास्ट वाला एलिमेंट होता है ना, यही एक्चुअल में रिप्रेजेंटेशन होता है आपके पास किस चीज का, कि एक्चुअल में ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या है आपके पास। क्लियर हुआ क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे? ठीक है, अब आगे सुनना। अब यहां पर जैसे मैंने लिखा one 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 two one three one N चलेगा ये, है ना, वन एन तक चलेगा। फिर two one two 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 N, फिर टू एन तक चलेगा आपके पास, समझ रहे हो। फिर ऐसे लास्ट देखो M one M two M three और एम एन तक चलेगा। ये एम एन जो है ना, ये एक्चुअल में क्या है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है। क्या है भैया ये? ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है। बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक, क्लियर है? आई वाला जो एलिमेंट का पॉइंट है वो तो रो के लिए और जे किसके लिए, कॉलम के लिए। बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर हो रहा है मैट्रिक्स एक्चुअल में क्या है और क्या रिप्रेजेंटेशन करती है। और देखो मैट्रिक्स की जो फॉर्म मैंने बता दी आपको, ये आपके पास एक मैट्रिक्स का फॉर्म हो गया A I J M into N. I जो है वो वन से ग्रेटर होगा एंड ऑलवेज एम के इक्वल भी हो सकता है और एम से लेस भी हो सकता है, आई की वैल्यू बोल रहा हूँ। उसी तरह जे की लिमिट क्या होगी, वन से शुरू होकर एन पे एंड करेगी और ये ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स होगा। जैसे एग्जांपल ये एक मैट्रिक्स दे रखा है, ये क्या ऑर्डर है, देखो वन टू थ्री, कितनी रो हो गई, थ्री रोज हो गई। कॉलम कितने हो गए, one two three four, four क्या हो गए, कॉलम हो गए। तो these are rows and these are columns. Clear हुआ यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे पर्टिकुलर मैंने आपसे पूछ लिया ए वन वन की वैल्यू बताओ, तो ये रही ए वन की वैल्यू। मैंने आपसे कहा ए वन थ्री की बताओ, तो वन में थ्री वाला फर्स्ट रो में थर्ड कॉलम ऐसे चूज करना होता है आपको। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे? फर्स्ट रो में थर्ड कॉलम लाइक that ऐसे आपको चूज करना होगा। क्लियर हुआ यहाँ पर? आ, एक सेकंड, शायद ये ए वन थ्री की वैल्यू रॉन्ग लिखी हुई है, यहाँ पर थ्री नहीं आएगा, यहाँ पर वन आना चाहिए क्योंकि यहाँ पर वन है, सही कर लेना इसको। वन थ्री का मतलब क्या हुआ, फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम। थ्री फोर का मतलब क्या हुआ, ये थ्री और ये फोर, समझ में आ रहा है? तो उसी तरीके से हम चूज करेंगे। ये आई जो है बिलोंग करता है आर को, यानी set of real number. Real number मतलब मैं इसमें वन बाय टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, माइनस फोर, मतलब जितने भी हैं रियल नंबर। और ये सी को रिप्रेजेंट करता अगर ये कॉम्प्लेक्स नंबर होता तो, लेकिन हमारे पास ए जो कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स है वो अपने सिलेबस में नहीं है, हमारे पास केवल रियल एंट्रीज वाली मैट्रिक्स ही पढ़ेंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर वाली नहीं पढ़ेंगे। आई जे मतलब जो आई वाला कंसेप्ट पढ़ा होगा आपने क्लास इलेवेंथ में मेरे हिसाब से, या शायद आप लोगों के नहीं है, मतलब Applied Maths वालों के।
नहीं आप लोगों के नहीं है, अपन ने खाली केवल कॉम्प्लेक्स वाला नहीं पढ़ना है, अपन को खाली यही वाला पढ़ना है, रियल नंबर वाला, ठीक है। आगे देखो, Matrices जो होती है उसकी जो लाइन लिखी है उसे हम एरे कहते हैं, है ना, सिंपल सी बात है। अब अगर मैंने दो मैट्रिक्स कंपेरेबल मैट्रिक्स करनी है, यानी टू मैट्रिक्स है, उन दोनों को क्या करना है, कंपेयर करना है, तो वो कब कंपेयर होंगी? फर्स्ट थिंग जब उनकी रोज इक्वल होंगी और जब उनकी कॉलम्स भी आपस में क्या होंगी, इक्वल होंगी। समझ में आया? ठीक है। इन सेंस मैं ये कह रहा हूं उनका जो ऑर्डर होगा, उनका जो दोनों का ऑर्डर होगा, वो दोनों का ऑर्डर क्या होगा, इक्वल होगा। समझ में आया क्या कहना चाह रहा हूं? यानी number of rows equals to number of rows, number of column equals to number of column, तब हम दोनों को क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। और उस कंडीशन में जो उनका आ, जो उनका कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट होगा, जो उनका कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट होगा वो इक्वल होगा कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट के। जैसे इसका जो सेकंड एलिमेंट सेकंड रो का है, इसका भी सेकंड रो का सेकंड एलिमेंट क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। अगर यहाँ फोर है और यहाँ एक्स है तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूं मैं, आपको फील आ रहा है थोड़ा सा? कंपेरेबल Matrices कब करते हैं हम, ठीक है। और देखो अब हम सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पढ़ेंगे इक्वल ऑफ Matrices का। इक्वल ऑफ मैट्रिक्स क्या है, वही जो अभी पीछे पढ़ाया मैंने आपको। अगर ये टू Matrices इक्वल दे रखी हैं, इसका मतलब कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होगा, तो ए इक्वल्स टू अल्फा होना चाहिए, बी इक्वल्स टू बीटा होना चाहिए, सी इक्वल्स टू गामा होना चाहिए, डी इक्वल्स टू ये होना चाहिए। क्लियर हुआ यहाँ तक? ठीक है। और आगे बढ़ते हैं अपन थोड़ा सा Types of Matrices पे, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। एमसीक्यूज में सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही मिलेंगे आपको। रो रो मैट्रिक्स, रो का मतलब जिसमें केवल एक रो हो। देखो इसमें कितनी रो है, एक ही रो है, सेकंड रो पर मैं गया ही नहीं। लेकिन कॉलम ऐसे जो वर्टिकल होते हैं, ऐसे ऐसे कितने भी कॉलम हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखो कॉलम कितने हैं, फोर, और रो कितनी है, वन। तो इसका ऑर्डर क्या होगा, वन मल्टीप्लाई एन, इसका ऑर्डर कह सकते हो। एन क्यों लिखा मैंने, क्योंकि एन नंबर मतलब कितने भी कॉलम हो सकते हैं लेकिन रो वन ही रहेगा। कॉलम मैट्रिक्स में क्या होगा, कॉलम मैट्रिक्स के अंदर कॉलम एक रहेगा, रो कितनी भी हो सकती है, ऐसे ऐसे हॉरिजॉन्टल ऐसे ऐसे को हम थ्री रो कहेंगे और कॉलम को क्या कहेंगे, वन। तो देखो यहाँ पर एन मल्टीप्लाई वन ऑर्डर रहेगा ऑलवेज, क्योंकि वन फिक्स है और एन जो है चेंज हो सकता है, वेरिएंट हो सकता है। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? कॉलम मैट्रिक्स रो मैट्रिक्स समझ में आ गया। और देखो जीरो मैट्रिक्स जिसके अंदर भाई ऑल एलिमेंट जीरो जीरो होंगे, उसका ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, two into two matrix, two into three matrix, three into three, मतलब होंगे सारे जीरो। स्क्वायर मैट्रिक्स जिसके अंदर नंबर ऑफ रोज जो है आपके पास वो इक्वल होगी नंबर ऑफ कॉलम्स के। अब देखो इधर वन टू थ्री, थ्री तो रो है, one two three, three column है। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, क्लियर हो गया। मतलब जैसे थ्री इंटू थ्री हुआ, वन इंटू वन हुआ, टू इंटू टू हुआ, फोर इंटू फोर हुआ, ये सब ऑर्डर ऑफ Matrices हैं जो कि स्क्वायर मैट्रिक्स होंगे। अब एक वर्ड आएगा यहाँ पे डायगोनल। डायगोनल किसको बोलते हो? ऐसे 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 नहीं चलना है, ऐसे चलना है, ऐसे इस तरफ वाले चलना है। तो two seven three diagonals of elements होंगे इसके। अब आप पूछोगे सर आप ऐसे क्यों नहीं चल रहे हो, इसको तो डायगोनल बोलते हैं। इधर ध्यान दो, ये जो एलिमेंट है ये होता है ए वन वन, ये जो एलिमेंट है ये होता है ए टू टू, ये जो एलिमेंट है ये होता है ए थ्री थ्री। समझ रहे हो क्या कहना है? जिस कंडीशन में आई इक्वल्स टू जे होता है ना, केवल उन्हीं एलिमेंट्स को मैं मैं अपने डायगोनल एलिमेंट्स में काउंट करता हूं। क्लियर हुआ यहाँ पे? ठीक है। सेकंड थिंग, जब मैं ऐसे करके चलूंगा ना तो इस वाले एलिमेंट को क्या बोलते हैं, ए वन थ्री बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं इसको, ए वन थ्री बोलते हैं इसको। समझ में आया क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपको? तो ये वन थ्री जो है वो I not equals to J वाली कंडीशन है। और बताओ आगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो डायगोनल मैट्रिक्स, अभी बताया मैंने, ये देखो ये डायगोनल, ये देखो ये डायगोनल। डायगोनल मैट्रिक्स उसको कहते हैं जिसमें other than diagonal elements all are zero, other than diagonal elements all are zeros, ठीक है। तो नॉन डायगोनल जो भी एलिमेंट्स है वो क्या होंगे आपके पास, जीरो हो जाएंगे। और ये जो एलिमेंट्स है वो कुछ भी हो सकते हैं आपके पास, मतलब डिफरेंट हो सकते हैं और सेम भी हो सकते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ पे? ठीक है। तो ये होती है डायगोनल मैट्रिक्स। अब इसको लिखने का एक पैटर्न और हो सकता है, जैसे कि ये वाली मैट्रिक्स है ना, ये वाली मैट्रिक्स है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, डायगोनल फाइव माइनस टू जीरो। अब ध्यान देना मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, मैंने diagonal five two minus two zero लिखा है, तो ये वाला एलिमेंट ए वन वन होगा, ये वाला एलिमेंट ए टू टू होगा, ये वाला एलिमेंट ए थ्री थ्री होगा। आप खुद समझ जाना यहाँ पर, ठीक है। अदर बाकी सब क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इस डायगोनल मैट्रिक्स को लिखने का ये वाला भी एक पैटर्न हो सकता है आपके पास, ओके, ठीक है। और बढ़े आगे, स्केलर मैट्रिक्स देखो सेम ही है, डायगोनल मैट्रिक्स और स्केलर मैट्रिक्स ज्यादा डिफरेंस नहीं है। डायगोनल मैट्रिक्स के अंदर हम डायगोनल वाले एलिमेंट्स कुछ भी पुट कर सकते हैं, मतलब डिफरेंट हो सकते हैं, बट यहाँ पर क्या होने चाहिए, सेम एलिमेंट्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए, सेम एलिमेंट्स होने चाहिए, जैसे five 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 minus one minus one minus one two two two, बाकी other than all diagonal elements क्या होंगे, जीरो होंगे। बताओ समझ में आया क्या स्केलर मैट्रिक्स में क्या? ये तो ये डेफिनेशन लिखी हुई है, डेफिनेशन केवल आपके नोट्स के लिए हो सकती है, बाकी समझना है आपको जो मैं बोल रहा हूँ वो, ठीक है। और देखो आइडेंटिटी मैट्रिक्स मतलब कि ये डायगोनल मैट्रिक्स और ये बिल्कुल सेम है, इसमें डायगोनल वाले एलिमेंट्स कंपलसरी है वन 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 होंगे ऑलवेज। कितने होंगे, वन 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 होंगे हमेशा। इसमें तो कोई भी डिफरेंट नंबर हो सकता है, बट वो डिफरेंट नंबर भी सेम होना चाहिए, अदर देन वन की बात कर रहा हूं। डायगोनल में डिफरेंट हो सकते हैं, स्केलर में सेम होना जरूरी है, और आइडेंटिटी में सेम होंगे और वन ही होने जरूरी है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं और यूनिट मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं, दोनों ही नाम ठीक है इसके। And identity matrix of order n is usually I N, मतलब अगर मैंने आई टू लिखा है, अगर मैंने I three लिखा है, इसका मतलब I three वाला जो मैट्रिक्स है थ्री इंटू थ्री वाला मैट्रिक्स चल रहा है, ठीक है, ये टू वाला मैट्रिक्स चल रहा है, लेकिन सबके लिए कंडीशन वही रहेगी। समझ में आया? ये वन ऑर्डर है, ये टू ऑर्डर है और ये थ्री ऑर्डर है, ठीक है। आगे बढ़ू और देखो और क्या है इसमें इंपॉर्टेंट, ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ये भी अच्छा है। ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है आपके पास, देखो मैं आपको डायग्राम से समझा देता हूँ। ट्रायंगल तो आप समझते ही हो, लाइक that, ऐसे करके ट्रायंगल बनता है, है ना। अब इधर देखो, अगर इस ट्रायंगल को देखो तो यहाँ पर इसके नीचे वाले सारे क्या है, जीरो है, इसके नीचे वाले सारे क्या है, जीरो है। अपर ट्रायंगुलर हो गया ये, तो अपर ट्रायंगल मतलब क्या है, ऊपर वाले वैल्यूज जो है वो सारे होते हैं अपर ट्रायंगल के अंदर, नीचे वाले जीरो होते हैं।
और लोअर ट्रायंगल में नीचे वाले तो होते हैं एलिमेंट्स, उसके ऊपर वाले क्या होते हैं, जीरो होते हैं। समझ में आ रहा है? अब ये देखो आई स्क्वायर मैट्रिक्स जो है is called upper triangle if A I J equals to zero, I J equals to zero, और आई लेस देन जे होगा, आई क्या होगा, लेस देन जे होगा। इधर देखो आई लेस देन जे मतलब इधर देखो ये वन का नंबर क्या है, इसका नंबर क्या है, ए टू वन है, समझ रहे हो। इसका नंबर क्या है, ए थ्री वन है, इसका नंबर क्या है, ए थ्री टू है। यहाँ पे यही तो बोल रहा है I is less than J, उसके अलावा आई जे वो होगा, वो जीरो होगा, ये वाली कंडीशन वाला, ठीक है। तो all elements below the principal diagonal are zero, principal diagonal के नीचे वाले सारे क्या होंगे, जीरो, और यहाँ पर प्रिंसिपल डायगोनल के ऊपर वाले होंगे जीरो, उसे कहते हैं आ, क्या बोलते हैं, लोअर ट्रायंगुलर Matrices. क्लियर है? एक अपर ट्रायंगुलर Matrices और एक लोअर ट्रायंगुलर Matrices, बस यही है आपके पास। क्लियर हुआ है यहाँ तक? बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक? क्लियर है? ट्रायंगुलर Matrices यही होती है आपके पास। तो ये हो गया आपके पास कंप्लीट Introduction पार्ट, ठीक है। ये एक बेसिक है। अगर ये वाला लेक्चर आपने देख लिया तो आपको आगे वाले क्वेश्चंस एग्जांपल है थोड़े इजी लगेंगे और one time, within one time आप पूरे एक्सरसाइज को अच्छे से समझ जाओगे, बिल्कुल गैप्स कर लोगे अपने दिमाग में, ठीक है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे आपके examples and after that exercise 3.1। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट लगे कमेंट सेक्शन में बता देना या फिर आप मुझे मेल कर देना। और लेक्चर पसंद आया तो प्लीज यार like share and subscribe our channel.